हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh.com। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? आपके ऑप्शंस हैं justice Nongmeikapam Kotiswar Singh, justice Ali Mohammad Magray, justice KM Joseph, justice Sanjiv Khanna. इसका सही जवाब है option A justice Nongmeikapam Kotiswar Singh. आपको बता दें कि न्यायमूर्ति नोंगमेकापम किटेश्वर सिंह ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उच्च न्यायालय यानी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। न्यायमूर्ति सिंह ने गुवाहाटी उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य किया है। आपको ये भी बता दें कि वो मणिपुर उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश भी रह चुके हैं और गुवाहाटी उच्च न्यायालय और मणिपुर उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में भी दो दो बार अपनी सेवाएं दे चुके हैं। मुख्य न्यायाधीश अली मोहम्मद मागरे के रिटायर होने के बाद ये पद रिक्त हो गया था, खाली हो चुका था, जिसके बाद अब जस्टिस नोंगमेकापम किटेश्वर सिंह ने नियुक्ति के बाद शपथ ले ली है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 217 के खंड 1 के द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उनकी नियुक्ति की है। अगला सवाल है, T20 international में 100 विकेट लेने वाली भारत की पहली महिला गेंदबाज कौन बनी है? आपके ऑप्शंस हैं राधा यादव, राजेश्वरी गायकवाड़, एकता बिष्ट, दीप्ति शर्मा। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी दीप्ति शर्मा। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की ऑलराउंडर हैं दीप्ति शर्मा। उन्होंने इतिहास रचा है और T20 international में सर्वाधिक विकेट लेने वाली भारत की पहली महिला गेंदबाज बन चुकी है। सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली इंडियन बॉलर वो बन चुकी हैं। आपको बता दें कि दीप्ति शर्मा T20 international में अब तक 100 विकेट ले चुकी है और ये भारत की पहली गेंदबाज बन चुकी है। इससे पहले लेग स्पिनर पूनम यादव ने भारत की ओर से 98 विकेट लिए हैं। और अब पुरुष क्रिकेट की बात करें तो भारत के युजवेंद्र चहल के नाम पर T20 international format में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड है। चहल ने T20 international format में 91 विकेट्स उन्होंने लिए हैं। हाल ही में संपन्न हुए विमेंस प्रीमियर लीग ऑक्शन में दीप्ति शर्मा को यूपी वॉरियर्स ने खरीदा है और इनकी बोली लगी थी लगभग 2 करोड़ 60 लाख की और इसमें उन्होंने खरीद लिया है। अब ये विमेन IPL team में यूपी वॉरियर्स की तरफ से खेलेंगी। अगला सवाल है, भारत के किस टेक स्टार्टअप ने एरो इंडिया 2023 शो में सौर संचालित ड्रोन सूरज का अनावरण किया है? आपके ऑप्शंस हैं Alpha Design Technologies, Garuda Aerospace, Idea Force Technology, Dronacharya Aerial Innovation. इसका सही जवाब है ऑप्शन बी गरुड़ एरोस्पेस। आपको बता दें कि अभी हाल ही में एरो इंडिया 2023 शो हुआ, जहां पर गरुड़ एरोस्पेस ने बेंगलुरु में हुए शो में अपने नवीनतम सौर संचालित मानव रहित टोही हवाई जे ग्लाइडर सूरज का अनावरण किया है। डीआरडीओ के पूर्व अध्यक्ष और रक्षा मंत्री के वर्तमान प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर सतीश रेड्डी ने इस ड्रोन का अनावरण किया और ये ड्रोन हाई एल्टीट्यूड वाला ISR drone है, जिसे विशेष रूप से निगरानी कार्यों के लिए डिजाइन किया गया है। आपको बता दें कि ड्रोन के जे आकार वाले पंख सौर ऊर्जा से चलने वाले सेल से लैस है और गरुड़ एरोस्पेस भारत का एक मानव केंद्रित ड्रोन स्टार्टअप है। इसकी स्थापना साल 2015 में की गई थी। अगला सवाल है, विश्व बैंक के प्रमुख कौन हैं जो अपने 5 साल के कार्यकाल के पूर्व ही पद छोड़ देंगे? ऑप्शंस हैं Ben Bernanke, David Malpass, Jim Yong Kim, Kenneth Rogoff. उसका सही जवाब है ऑप्शन बी डेविड मलपास। विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के प्रमुख डेविड मलपास ने घोषणा की है कि वो अपने 5 साल के कार्यकाल, 5 साल का उनका टर्म था जो समाप्त होने से पहले भी वो अपने पद से हट जाएंगे। मलपास ने 2019 में विश्व बैंक के प्रमुख के तौर पर पदभार ग्रहण किया था और इससे पहले उन्होंने अमेरिकी प्रशासन में अंतर्राष्ट्रीय मामलों के लिए ट्रेजरी के अवर सचिव के रूप में भी कार्य किया है। विश्व बैंक एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जो कम और मध्यम आय वाले देशों को कैपिटल प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से लोन और अनुदान प्रदान करता है। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। अगला सवाल है, भारत के पहले चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉक्स लेक्सी को किस फिनटेक कंपनी ने लॉन्च किया है? आपके ऑप्शंस हैं एक्सियो, लेंट्रा, वेलोसिटी, रेजर पे। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी वेलोसिटी। भारत ने लेक्सी नामक चैट जीटीपी संचालित एआई चैट बॉक्स लॉन्च हो गया है और चैट जीपीटी संचालित भारतीय चैट बॉक्स को फिनटेक कंपनी वेलोसिटी ने लॉन्च किया है। इसे चैट जीपीटी का भारतीय संस्करण माना जा रहा है। वेलोसिटी ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई में इस नई टेक्नोलॉजी को अपने मौजूदा एनालिटिक्स टूल वेलोसिटी इनसाइट्स के साथ एकीकृत किया है। चैटबॉक्स एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो यूजर के सवालों को समझने और उनका जवाब देने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग NLP का प्रयोग करता है। अब अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, केंद्रीय प्रायोजित वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? आपके ऑप्शंस हैं 4,800 करोड़, 3,800 करोड़, 5,000 करोड़, 2,000 करोड़। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 4,800 करोड़।
उत्तरी सीमा पर आवश्यक बुनियादी ढांचों के विकास के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने vibrant village programme VVP launch किया है। इसका उद्देश्य उत्तरी सीमा पर ब्लॉकों के गांव का विकास करना, सीमावर्ती गांव में रहने वाले लोगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना है। आपको ये भी बता दें कि केंद्रीय प्रायोजित इस योजना को वित्त वर्ष 2022-23 से 2025-26 के लिए 4,800 करोड़ रुपए के वित्तीय आवंटन के साथ मंजूरी दी गई है। कुल आवंटन जो किया गया है उसमें से 2,500 करोड़ रुपए फंड का इस्तेमाल सड़कों के निर्माण के लिए किया जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, पिछले सवाल का सही जवाब हमने आपसे पूछा था, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस थे सिंगापुर, मलेशिया, साउथ अफ्रीका और फ्रांस। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सिंगापुर। आपको बता दें कि सिंगापुर व्यापार और उद्योग मंत्रालय ने पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार के साथ आर्थिक सहयोग के लिए एक समझौता ज्ञापन MOU पर हस्ताक्षर किए हैं। ये समझौता यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट में हस्ताक्षरित सौदों के अतिरिक्त है। इसके तहत सिंगापुर और उत्तर प्रदेश की सरकारें शहरी विकास, सतत विकास, उद्योग और कौशल विकास सहित पारस्परिक हित के क्षेत्र में सहयोग करेंगी। लखनऊ में 10 से 12 फरवरी तक आयोजित यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट में सिंगापुर की 21 कंपनियों और 58 प्रतिभागियों ने भाग लिया था। अब इस वीडियो के आखिर में आपसे एक सवाल पूछा जा रहा है जिसका सही जवाब अगर आपको पता होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हैं। सवाल है, पीएम मोदी ने किस राज्य में जल जन अभियान का वर्चुअली उद्घाटन किया है? आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश। अगर आपको सही जवाब पता है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करें और इस तरह की और वीडियोस के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी हमारे चैनल को शेयर कीजिए।